राज सारा दिन अपने व्यवसाय में व्यस्त रहता था। रुपया कमाने के लिए आखिर मेहनत तो करनी ही होती है, वह अपनी बीवी से कहा करता था जिसे राज अक्सर समय नहीं दे पाता था और इसी वजह से अक्सर वह शाम और देर रात तक अपने क्लाइंटों में उलझा रहता था। राज के जन्मदिन पर उसकी बीवी ने उसे बढ़िया सरप्राइज पार्टी देने की सोची। बेचारा राज व्यावसायिक दायित्वों के चलते मौज मस्ती का भी समय जो नहीं निकाल पाता था। राज पूछता ही रहा कि कहाँ चल रहे हैं पार्टी के लिए, मगर उसकी बीवी ने अंत तक नहीं बताया, जब तक कि वे पार्टी स्थल पर पहुँच नहीं गए। उसकी बीवी ने एक बढ़िया आलीशान स्ट्रिपटीज डांस बार में उसके लिए पार्टी का आयोजन किया था। डांस बार में प्रवेश के समय ही दरबान ने एक कड़क सैल्यूट भरपूर मुस्कान के साथ थूका और बोला, हेलो मिस्टर राज, आज मिजाज कैसे हैं आपके? उसकी बीवी थोड़ी चकित सी हुई, पर उसने सोचा कि क्लाइंटों के साथ कभी आए होंगे यहाँ। बार में ड्रिंक के बीच हलाकान होते उसके पति के पास एक बार बाला आई और अपनी बाहों को राज के गले में डालकर बोली, हाय हैंडसम, आज क्या बात है, मूड उखड़ा है। जैसे तैसे राज ने उस बार बाला से जान छुड़ाया तो एक दूसरी बार बाला आई और उसके गाल चूम कर बोली, hi darling, what about today? उसकी बीवी जो रोने रोने को थी, अचानक सुबकियां लेते बाहर भागी। सामने स्टैंड पर जो टैक्सी दिखी उस पर सवार हुई और घर चलने को कहा। पीछे से राज भी दौड़ता हुआ आया और बगल में बैठकर उसे समझाने का प्रयत्न करने लगा, परंतु उसकी बीवी का रोना रोक ही नहीं रहा था। इतने में टैक्सी ड्राइवर बोला, ऐसा लगता है मिस्टर राज, आज आपका पाला किसी मूडी लड़की से पड़ गया है।